प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस ग्रह का नाम प्यार की रोमन देवी के नाम पर रखा गया है? मार्स, जुपिटर, सैटर्न या फिर वीनस। सही जवाब है वीनस। वीनस सूर्य के सबसे नज़दीक पाया जाने वाला दूसरा ग्रह है। इसे सुबह का तारा एवं शाम का तारा के रूप में जाना जाता है। इस ग्रह का नाम प्यार की रोमन देवी के नाम पर रखा गया है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तारा पृथ्वी के सबसे निकट है? ध्रुव, अल्फा सेंचुरी, सूर्य या फिर साइरस। इसका सही जवाब है सूर्य। पृथ्वी के सबसे निकटतम दूरी पर स्थित तारा सूर्य है, जो पृथ्वी से 149.6 मिलियन की दूरी पर स्थित है। सूर्य के बाद पृथ्वी से सबसे निकटतम दूरी पर स्थित तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी है, जो 4.22 प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है। क्वेश्चन है, पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है सूर्य, चंद्रमा, हेली धूमकेतु या फिर प्लूटो। इसका सही जवाब है चंद्रमा। पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा है, जो पृथ्वी से तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। चंद्रमा को पृथ्वी पुत्र भी कहा जाता है। यह पृथ्वी का एक चक्कर सत्ताईस दिन सात घंटा तैंतालीस पॉइंट वन मीटर में पूरा करता है। क्वेश्चन है, सौर मंडल में कौन सा अत्यधिक तीव्र ग्रह है? शुक्र, बुध, शनि या प्लूटो। इसका सही जवाब है बुध। सौर मंडल में सूर्य के सबसे नज़दीक का ग्रह बुध है। यह अत्यधिक तीव्र गति से चलते हुए अट्ठासी दिन में ही सूर्य की परिक्रमा कर लेता है। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी कार्बनिक चट्टान है? संगमरमर, कोयला, ग्रेनाइट या स्लेट। इसका सही जवाब होगा कोयला। कोयला कार्बनिक चट्टान है जो अवसादी शैलों के अंतर्गत आती है। ग्रेनाइट अंतर्जातीय आग्नेय शैल है, जबकि स्लेट और संगमरमर रूपांतरित चट्टानें हैं।